नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और इस वीडियो में हम बात करेंगे असाइनमेंट सबमिशन के बारे में भी और साथ में बात करेंगे exams के बारे में भी कि अगर फाइनल ईयर के exams होते हैं तो exam hall में क्या guidlines होंगी जिनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। उसके ऊपर एक न्यूज़ आर्टिकल आया है तो वो अभी आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है। तो इस वीडियो में हम दोनों के बारे में ही बात करेंगे, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, ध्यान से देखें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं हम असाइनमेंट सबमिशन के बारे में। इससे पहले काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने लगातार मुझे कमेंट किया, साथ में मेल के जरिए भी पूछा है कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, और मैंने हर बार सभी स्टूडेंट्स को यही जवाब दिया कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड हो सकती है और असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होने के चांसेस हैं। तो लेकिन अभी तक जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली बार जो लास्ट डेट थी वो 31 मई 2020 थी, लेकिन लास्ट डेट के एक्सटेंड होने का जो नोटिफिकेशन था वो आ गया था 22 मई 2020 को, यानी कि लगभग 8 दिन पहले, 8 से 9 दिन पहले आपके पास असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होने का नोटिफिकेशन आ चुका था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो रहा है। आप जानते हैं कि 15 जून 2020 लास्ट डेट है इस समय, और अब सिर्फ 2 दिन का ही टाइम और बचा है और आज शनिवार है, और आज शनिवार की शाम तक अभी तक ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होगी या नहीं होगी। तो स्टूडेंट्स लगातार मुझसे पूछ रहे हैं कि क्या असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड नहीं होगी। तो असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होने का अभी भी चांसेस हैं। असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होनी चाहिए और मुझे अभी भी पूरी उम्मीद है कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होगी। हो सकता है कि आज सैटरडे है और फिर कल संडे होगा, तो हो सकता है कि शनिवार और रविवार को आपके पास नोटिफिकेशन ना आए, और हो सकता है कि सोमवार यानी कि मंडे को आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होने का। या फिर ये भी हो सकता है कि शनिवार की रात को आ, आपके पास नोटिफिकेशन आ सकता है, इग्नू नोटिफिकेशन जारी कर सकता है, क्योंकि पिछली बार भी जो नोटिफिकेशन आया था वो भी रात में ही आया था असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट के एक्सटेंड होने का। तो इसलिए अभी भी पूरी उम्मीद है कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होगी। तो इसलिए जो भी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं तो उनको मैं यही कहना चाहूँगा कि असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट एक्सटेंड होने के अभी भी चांसेस हैं। अगर आपने असाइनमेंट सबमिट नहीं किया है तो अभी आप असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं, लेकिन आगे भी डेट एक्सटेंड होने के चांसेस हैं। साथ में एग्जाम फॉर्म के बारे में जो स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि एग्जाम फॉर्म की लास्ट डेट एक्सटेंड होगी या नहीं होगी, तो एग्जाम फॉर्म की लास्ट डेट एक्सटेंड होना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन उसकी भी लास्ट डेट एक्सटेंड हो सकती है, ठीक। लेकिन अगर एग्जाम फॉर्म की लास्ट डेट एक्सटेंड हो गई तो एग्जाम जो है वो जुलाई से भी ज़्यादा आगे एक्सटेंड हो जाएंगे, और जुलाई में भी फिर एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना मुश्किल है, क्योंकि इग्नू की तरफ से पहले ये बोला गया कि आपको 15 दिन पहले सूचित कर दिया जाएगा कि जब एग्ज़ाम होंगे, यानी कि अगर एग्ज़ाम जुलाई में कंडक्ट करवाने हैं इग्नू को तो उसे 15 से 16 जून को नया नोटिफिकेशन जारी करना होगा, नया डेट शीट जारी करना होगा। पिछला डेट शीट इग्नू ने हटा दिया है, ठीक। तो 15-16 जून को इग्नू को डेट शीट जारी करना होगा अगर सच में इग्नू चाहता है कि जुलाई से एग्ज़ाम शुरू हो। अब बात कर लेते हैं हम फाइनल ईयर के एग्ज़ाम अगर होते हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि फर्स्ट एंड सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए लगभग कंफर्म है कि उनके एग्ज़ाम नहीं होंगे, क्योंकि कोई भी यूनिवर्सिटी और कोई भी जो इंस्टीट्यूट है वो इसके एग्ज़ाम नहीं ले रहा है। लेकिन कुछ इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम ले रहे हैं, तो इग्नू में भी चांसेस है कि हो सकता है कि कम से कम फाइनल ईयर के एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिए जाए। तो अगर फाइनल ईयर के एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं तो क्या guidlines होंगी जिनका आपको फॉलो करना होगा Exam hall के अंदर। तो अब उसके बारे में बात कर लेते हैं। एक आर्टिकल छपा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप सीधा उसके ऊपर बात करते हैं। तो खबर आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। थर्मल स्क्रीनिंग के लिए एक घंटे पहले ही पहुँचना होगा एग्जाम सेंटर। अब तक क्या होता था कि आपको कम से कम 10 मिनट पहले अपने एग्जाम सेंटर के अंदर पहुँचना होता था, लेकिन अब कम से कम एक घंटे पहले आपको पहुँचना होगा और थर्मल स्कैन से लेकर बाकी जो प्रक्रिया है उनका पालन आपको करना होगा। साथ में एक और चीज़ इसमें कही गई है कि अगर परीक्षा केंद्र में आप नहीं पहुंच पाते तो नज़दीक के परीक्षा केंद्र में भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, अगर वहां कहीं कोई एग्ज़ाम सेंटर हो तो। तो ये दोनों चीज़ें इस आर्टिकल में कही गई हैं, आप इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। इस वीडियो में इतना ही।